जापान के पीएम बाल बाल बचे किशिदा पर बम से हमला, संदिग्ध को दबोचा गया। AP तोक्यो जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा शनिवार सुबह एक बंदरगाह पर बम विस्फोट में बाल बाल बचे। अधिकारियों ने बताया कि वाकायामा शहर के सेकजाई बंदरगाह पर पीएम किशिदा चुनावी भाषण शुरू करने वाले थे कि किसी ने उनकी ओर बम फेंका। धमाके में कोई घायल नहीं हुआ। पीएम को तुरंत सुरक्षित निकाला गया। पुलिस ने मौके से एक संदिग्ध को दबोचा है। किशिदा स्थानीय चुनाव में अपनी पार्टी लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी LDP के एक उम्मीदवार का प्रचार करने पहुंचे थे। घटना के बाद किशिदा ने प्रचार अभियान जारी रखने का फैसला किया है। घटना के कुछ फोटो वीडियो सामने आए हैं। इनमें सुरक्षाकर्मी सांदिग्ध हमलावर को पकड़ते हुए नजर आ रहे हैं। उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। इस घटना ने नौ महीने पहले किशिदा के पूर्ववर्ती शिंजो आबे की चुनाव प्रचार के दौरान हुई हत्या की यादें ताज़ा कर दी हैं। पिछले साल 8 जुलाई को जापान के पूर्व पीएम आबे की पश्चिमी शहर नारा में चुनावी रैली में गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। फुमियो किशिदा 2021 में जापान के प्रधानमंत्री बने थे। विस्फोट के बाद जापान में सुरक्षा बढ़ा दी गई है, क्योंकि रविवार को जी सात के विदेश मंत्रियों की बैठक है। इसमें शामिल होने के लिए दुनिया के शक्तिशाली देशों के वरिष्ठ राजनयिक पहुंचे हुए हैं। भारत ने कार्बन उत्सर्जन में कमी लाने को कहा है। वाकायामा शहर के सेकजाई बंदरगाह में शनिवार की घटना। विस्फोट के तुरंत बाद किशिदा को सुरक्षित निकाला गया। मौके से एक संदिग्ध को दबोचा गया है। चश्मदीद बोले, पीएम के पहुंचते ही ब्लास्ट रैली में मौजूद एक महिला ने कहा, पीएम किशिदा पहुंचे ही थे कि अचानक धमाका हुआ। हम सब घबरा गए। कुछ लोग कह रहे थे कि बम फेंका गया है, फिर सब यहाँ वहां भागने लगे। एक प्रत्यक्षदर्शी ने बताया कि मैं भीड़ का हिस्सा थी, तभी पीछे से हवा में कुछ आते हुए देखा और अचानक विस्फोट की तेज आवाज सुनी, जिसके बाद मैं बच्चों के साथ भाग गई। संदिग्ध गिरफ्तार, मकसद पता नहीं। अधिकारियों ने बताया कि यह स्पष्ट नहीं है कि विस्फोट किस वजह से हुआ, लेकिन कुछ खबरों में इसे स्मोक या पाइप बम बताया गया। ये भी नहीं पता कि हमलावर कौन है, उसने हमला क्यों किया। उसे फिलहाल काम में बाधा डालने के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। जापान में इस तरह के जुर्म में तीन साल तक की जेल और तीन लाख रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है।